Hello friend, welcome to SD tutorial YouTube channel. Friends, हम लोग civics का आज चौथा मॉडल पेपर सॉल्व करेंगे, जो आपके उत्तर प्रदेश Lt Grade परीक्षा के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। जो लोग टीजीटी, पीजीटी जैसी प्रवक्ता परीक्षा मेंस के लिए भी तैयारी करते हैं, उनके लिए भी ये सारे प्रश्न आप महत्वपूर्ण होंगे। इस मॉडल पेपर में साठ प्रश्न आपको मिलेंगे। जैसा कि पिछले तीन मॉडल पेपर में हम लोग मॉडल पेपर को सॉल्व किए हैं, सेम उसी तरह से साठ प्रश्न आपको मिलेंगे, एकदम परीक्षा के जैसे काफ़ी महत्वपूर्ण होंगे। तो वीडियो पर लास्ट तक बने रहिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक कीजिएगा, दोस्तों में शेयर भी कर दीजिएगा, बेल आइकन पर प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। और इसके पहले का अगर पार्ट देखना चाहते हैं तो आप लोग प्लेलिस्ट में जाकर के सॉल्व कर सकते हैं सारे मॉडल पेपर को। तो चलिए क्वेश्चन को शुरू करते हैं और आज का पहला प्रश्न देखते हैं। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक मौलिक अधिकार नहीं है? प्रश्न में नहीं पूछा है। तो हड़ हड़ताल का अधिकार एक मौलिक अधिकार नहीं है, तो पहला ही आपका सही हो जाएगा, क्योंकि शोषण के विरुद्ध अधिकार, सार्वजनिक नियुक्तियों नियुक्तियों के समान अवसर का अधिकार, कोई भी व्यवसाय करने की स्वतंत्रता का अधिकार, ये सभी जो है आपके मौलिक अधिकार में आ जाते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे मौलिक अधिकार नहीं है, तो ऑप्शन नंबर ए आपका इसमें सही हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन है, the origin of family, private property and the state किसकी कृति है या किसकी पुस्तक है? The origin of family, private property and the state, most important question है। तो ये है एंजल्स का, यहाँ पे डी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। ये पुस्तक जो है एंजल्स ने लिखी थी। अगला क्वेश्चन है तीसरा नंबर, कौन सी रचना प्लेटो की नहीं है? रिपब्लिक प्लेटो की है, पॉलिटिक्स ये तो अरस्तु की है, आप लोग जानते होंगे। ठीक है, तो यहाँ पे कौन सी नहीं है पूछा है, तो बी वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। पॉलिटिक्स जो है ये प्लेटो की रचना नहीं है। रिपब्लिक है, स्टेट्समैन है, प्रोटेगोरस है, ये सभी पुस्तकें जो है प्लेटो की हैं। ठीक है, तो यहाँ पे बी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत के संविधान के किस भाग में हम गांधीवादी सिद्धांतों का समावेश पाते हैं? संविधान के किस भाग में हम गांधीवादी सिद्धांतों का समावेश पाते हैं? तो सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, राज्य के नीति निर्देशक तत्व में। ठीक है, संविधान के राज्य के नीति निर्देशक तत्व में जो है हम गांधीवादी सिद्धांतों का समावेश पाते हैं, उसमें हमको दिखाई देता है। तो यहाँ पे सी वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, आत्मा के चक्षु को प्रकाश की तरफ से घुमा देना ही शिक्षा का उद्देश्य है, किसने कहा है? आत्मा के चक्षु को प्रकाश की तरफ घुमा देना, तरफ से घुमा देना ही शिक्षा का उद्देश्य है, यह किसने कहा था? प्लेटो, अरस्तु, बेंथम, रूसो, चार ऑप्शन है आपके सामने।
तो ये प्लेटो के द्वारा कहा गया था, ठीक है। प्लेटो ने कहा था आत्मा के चक्षु को प्रकाश की तरफ से घुमा देना ही शिक्षा का उद्देश्य है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा। फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा जो लोग नए व्यूअर हैं, और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा एक बार प्लीज़, आपसे रिक्वेस्ट है। और वीडियो को लाइक आप लोग ज़रूर कीजिएगा, कमेंट भी ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, किसके अनुसार न्याय का अर्थ है प्रत्येक व्यक्ति को अपना विशिष्ट कार्य करना तथा दूसरे के कार्य में हस्तक्षेप न करना? किसके अनुसार न्याय का अर्थ है कि प्रत्येक व्यक्ति को अपना विशिष्ट कार्य करना तथा दूसरे के कार्य में हस्तक्षेप न करना, ये किसने कहा था? तो ये कहा था प्लेटो ने, ठीक है। प्लेटो के अनुसार जो है न्याय का अर्थ वह होता है जो प्रत्येक व्यक्ति अपना विशिष्ट कार्य करता है तथा दूसरे के कार्य में हस्तक्षेप नहीं करता है, वही क्या होता है, न्याय होता है। ये बताया था प्लेटो ने। तो यहाँ पे डी वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, विधि संप्रभु का आदेश है किसने कहा है? विधि संप्रभु का आदेश है ये किसने कहा है? आस्टिन, बोदा, रूसो, मिल, चार ऑप्शन है आपके सामने। तो विधि जो है संप्रभु का आदेश है ये कहा था आस्टिन ने। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन आपका इसमें सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अगर राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति दोनों के पद रिक्त हों तो कौन राष्ट्रपति के रूप में कार्य करेगा? अगर राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति दोनों अनुपस्थित हैं तो राष्ट्रपति के पद पर कौन कार्य करेगा? ये आपसे प्रश्न में पूछा है। क्या लोकसभा स्पीकर करेगा? नहीं। भारत का अटॉर्नी जनरल महान्यायवादी करेगा? ये भी नहीं। भारत का मुख्य न्यायाधीश करेगा, ठीक है। अगर राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति का पद जो है खाली है तो भारत का मुख्य न्यायाधीश जो होगा वो राष्ट्रपति के पद पर कार्य करेगा। अगला क्वेश्चन है, रूसो ने सामाजिक समझौता का सिद्धांत किस पुस्तक में व्याख्यायित किया है, किस पुस्तक में दिया है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये पुस्तक भी पूछा जाता है कि ये पुस्तक किसका है, तो कौन सी पुस्तक है? तो सोशल कॉन्ट्रैक्ट है, ठीक है। सोशल कॉन्ट्रैक्ट ये रूसो की रचना है और इसी बुक में उन्होंने जो है सामाजिक समझौते का सिद्धांत का वर्णन किया है। तो ये भी प्रश्न पूछा पूछा जाता है कि सोशल कॉन्ट्रैक्ट किसकी कृति है, तो रूसो की है। तो दोनों पॉइंट को आप लोग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, रूसो ने निरंकुश संप्रभुता की अवधारणा को किससे ग्रहण किया? रूसो ने जो है निरंकुश संप्रभुता की अवधारणा को किससे ग्रहण किया? हॉब्स से ग्रहण किया था। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, ठीक है। रूसो ने जो है हॉब्स से निरंकुश प्रभुसत्ता की अवधारणा को प्राप्त किया था। डी वाला ऑप्शन आपका इसमें सही हो जाएगा। इलेवन नंबर क्वेश्चन है, सामान्य इच्छा की अवधारणा से कौन संबंधित था? सामान्य इच्छा की अवधारणा से कौन संबंधित था?
हॉब्स, लॉक, रूसो, ग्रीन, चार ऑप्शन है। तो यहाँ पे रूसो सही हो जाएगा। सामान्य इच्छा की अवधारणा सोशल कॉन्ट्रैक्ट में आप लोग अभी पढ़े हैं, पिछला क्वेश्चन उसी में दिया था और उसमें ये अवधारणा जो है रूसो से संबंधित है। ठीक है, सी वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। हम लोग सारे क्वेश्चन को पढ़ पढ़ चुके हैं, सिर्फ मॉडल पेपर सॉल्व कर रहे हैं। आप अपने आप को आंकिए कि मेरा कितना क्वेश्चन सही हो रहा है और कमेंट करके बताइए कि हमारा कितना साठ में सही हुआ। ठीक है, सभी लोग ऐसा करें और वीडियो को लाइक शेयर एक बार जरूर कर दिया करें। अगला क्वेश्चन है, लाक संप्रभु को क्या देने के लिए तैयार है? लाक जो है, जॉन लॉक जो है संप्रभु को क्या देने के लिए तैयार है? केवल सीमित सत्ता, निरंकुश सत्ता, कोई सत्ता नहीं, उपरोक्त में से कोई नहीं। कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? तो जो जॉन लॉक था वो संप्रभु को केवल सीमित सत्ता देने का बात करता था। ठीक है, केवल सीमित सत्ता देने की बात करता था। तो यहाँ पे ए वाला ऑप्शन आपका इसमें सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है तेरह नंबर, निम्न में निम्न में अधिकार संबंधी सबसे पुराना सिद्धांत कौन सा है? अधिकार संबंधी सबसे पुराना सिद्धांत कौन सा है? कानूनी है, ऐतिहासिक है, प्राकृतिक है, नैतिक है, कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? तो ये प्राकृतिक अधिकार हो जाएगा। ठीक है, प्राकृतिक अधिकार संबंधी जो है ये सबसे पुराना सिद्धांत माना जाता है अधिकार के संबंध में। ठीक है, तो यहाँ पे सी वाला ऑप्शन आपका इसमें सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सभी प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है। आप कोई भी एग्जाम देते हैं, चाहे क्या बोलते हैं पीजीटी देते हैं, टीजीटी देते हैं, जीआईसी प्रवक्ता मेंस के लिए देते हैं, डी ट्रिपल एस बी देते हैं, सबके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होगा ये सारे क्वेश्चन। ठीक है, तो यहाँ से चौदहवां नंबर क्वेश्चन है, स्वतंत्रता का अधिकार सभी प्रकार के बंधनों का अभाव है, किसने कहा है? स्वतंत्रता का अर्थ है सभी प्रकार के बंधनों का अभाव है, ये किसके द्वारा कहा गया है? तो ये सीले के द्वारा कहा गया है। सी वाला ऑप्शन आपका इसमें सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कानून और स्वतंत्रता एक दूसरे के विरोधी हैं, यह कथन किससे संबंध है? कानून और स्वतंत्रता एक दूसरे के विरोधी हैं, यह किसने कह दिया था? तो ये कह दिया था अराजकतावादी ने। ठीक है, अराजकतावादी ये मानते थे कानून और स्वतंत्रता एक दूसरे के विरोधी हैं। तो यहाँ पे सी वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, इसके पहले का जो तीन मॉडल पेपर है आप लोग प्ले लिस्ट में जाकर के सॉल्व कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हम लिंक भी दे देंगे, वहाँ से जाकर के आप देख सकते हैं जो जिनको देखना होगा। अगला क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रपति के निर्वाचन संबंधी विवाद का निर्णय किया जाता है किसके द्वारा? तो ये किया जाता है सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा। ठीक है, सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, आप लोग जानते होंगे। अगला क्वेश्चन है, किसने कहा स्वतंत्रता तथा समानता असंगत है? स्वतंत्रता तथा समानता असंगत है, ये किसने बताया था? तो डी टॉकविले ने बताया था कि स्वतंत्रता और समानता जो है असंगत है। ठीक है, यहाँ पे डी वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, कौन विचारक स्वतंत्रता तथा समानता को एक दूसरे के पूरक मानते हैं? अभी हम लोग पे क्या पढ़े हैं, यहाँ पे प्रश्न में देखिए, यहाँ पे प्रश्न में देखिए, यहाँ पे स्वतंत्रता समानता को असंगत किसने माना था? तो डॉक्टर टॉकविले माना था, डी टॉकविले ने माना था। और स्वतंत्रता तथा समानता को एक दूसरे के पूरक कौन मानता है? दोनों प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है, दोनों प्रश्न को आप लोग देखिएगा। तो पूरक मानते हैं मैकाइवर, ठीक है, यहाँ पे ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। और असंगत मानते हैं डी टॉकविले, ठीक है। तो दोनों प्रश्न पूछे जा चुके हैं, अब पूछे जाते हैं, हमेशा पूछे जाते हैं। तो यहाँ पे ए वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, यहाँ पे डी वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, न्याय का अर्थ है, न्याय का क्या अर्थ है? किसी प्रकार का भेदभाव ना हो, क्या ये न्याय का अर्थ है? नहीं। अल्पसंख्यकों के आधार पर भेदभाव हो, ये भी नहीं। तार्किक आधार पर भेदभाव हो, ठीक है, यहाँ पे सी वाला आपका सही हो जाएगा, ठीक है। न्याय का अर्थ होता है तार्किक क्षमता के आधार पर जो है भेदभाव किया जाए। किसी भी प्रकार का भेदभाव ना हो तो ऐसा तो हो नहीं सकता, संपत्ति के आधार पर हो नहीं सकता, अल्पसंख्यक, ठीक है। तो यहाँ पे सी वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, तार्किक के आधार पर भेदभाव किया जाना ही क्या होता है, न्याय का अर्थ माना जाता है। अगला नंबर क्वेश्चन है, न्याय किस प्रकार की अवधारणा है? न्याय किस प्रकार की अवधारणा है? आर्थिक है, कानूनी है, नैतिक है, सामाजिक है। तो न्याय जो है ये कानूनी अवधारणा है, बी वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, विशुद्ध आर्थिक दृष्टिकोण से न्याय की अवधारणा को किसने प्रतिपादित किया? विशुद्ध आर्थिक दृष्टिकोण से पूछा है, विशुद्ध आर्थिक दृष्टिकोण से न्याय की अवधारणा को किसने प्रतिपादित किया? तो ये किया था एंजल्स ने, ठीक है। विशुद्ध आर्थिक दृष्टिकोण से न्याय की अवधारणा को एंजल्स ने प्रतिपादित किया था। सी वाला ऑप्शन आपका इसमें सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अधिकतम लोगों का अधिकतम सुख, इस अर्थ में न्याय की अवधारणा को किसने प्रसिद्ध किया है? आप लोग बहुत पढ़े होंगे, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है ये। तो ये बेंथम का है, अधिकतम लोगों का अधिकतम सुख। आप लोग बीए ग्रेजुएशन कर रहे होंगे तो फर्स्ट ईयर में ही इसको आप लोग पढ़ लिए होंगे। बी वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। बेंथम ने जो है अधिकतम लोगों का अधिकतम सुख इस अर्थ में जो है न्याय की अवधारणा को प्रतिपादित किया था, बताया था। अगला क्वेश्चन है, लाक ने किन तीन अधिकारों को प्राकृतिक अधिकारों की संज्ञा प्रदान की है? लाक ने तीन प्रकार के प्राकृतिक अधिकारों अधिकार माने थे, तो कौन कौन से वो तीनों थे? जीवन था, स्वतंत्रता था, संपत्ति का अधिकार था, ठीक है। इसी ने जो है, इसी को जो है जॉन लॉक के तीन प्राकृतिक अधिकार माने जाते हैं, जीवन का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार, संपत्ति का अधिकार, ठीक है। कभी-कभी यहाँ पे जीवन प्रत्याशा का भी अधिकार दे देता है, तो उसको भी आप लोग याद रखिएगा। तो यहाँ पे ए वाला ऑप्शन आपका इसमें सही हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन राजनीतिक अधिकार नहीं है? सरकार की आलोचना करने का अधिकार ये राजनीतिक अधिकार है? ऐसा नहीं है। वोट देने का अधिकार क्या ये राजनीतिक अधिकार है? ये भी नहीं है। लोक पद प्राप्त करने का अधिकार, लोक पद प्राप्त करने का अधिकार जो है ये कैसा अधिकार है? ये राजनीतिक अधिकार नहीं है, ठीक है। स्वतंत्रता का अधिकार ये भी राजनीतिक अधिकार है। यहाँ पे प्रश्न में नहीं पूछा है, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। इस प्रश्न के अनुसार हमने इसको इन तीनों को काटा है, यहाँ पे नहीं पूछा है तो सी वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। लोक पद प्राप्त करने का अधिकार ये एक राजनीतिक अधिकार नहीं है। सरकार की आलोचना करने का अधिकार राजनीतिक अधिकार है, वोट देने का अधिकार राजनीतिक अधिकार है, स्वतंत्रता का अधिकार राजनीतिक अधिकार है, ठीक है। तो इस दृष्टि से जब नहीं पूछा है तो ये तीनों तो नहीं होंगे, ठीक है। ये वाला सी वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन स्वप्नलोकीय समाजवादी है? स्वप्नलोकीय समाजवादी कौन माना जाता है? तो रॉबर्ट ओवेन, ठीक है, ये स्वप्नलोकीय समाजवादी माना जाता है रॉबर्ट ओवेन, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वर्तमान राज्यों के कार्यों को देखते हुए उन्हें किस प्रकार के राज्यों की श्रेणी में रखा जा सकता है? वर्तमान राज्यों के कार्यों को देखते हुए उन्हें किस प्रकार के राज्यों की श्रेणी में रखा जा सकता है? क्या साम्यवादी राज्य, आदर्शवादी राज्य, पुलिस राज्य, कल्याणकारी राज्य? तो यहाँ पे डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। वर्तमान में जो है कल्याणकारी राज्य की अवधारणा को माना जाता है, ठीक है। तो वर्तमान राज्य के कार्यों को देखते हुए जो है हम कह सकते हैं कि ये कल्याणकारी राज्य का युग है या कल्याणकारी राज्य है। तो यहाँ पे डी वाला ऑप्शन आपका इसमें सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, आधुनिक काल का वह प्रथम विचारक कौन था जिसने स्पष्ट शब्दों में यह कहा कि राज्य की सदस्यता के बिना व्यक्ति के लिए नैतिक जीवन असंभव है? यह किसने कहा था? कौन सा वह प्रथम विचारक था? तो था रूसो, ठीक है। रूसो ने जो है ये बताया था कि राज्य की सदस्यता के बिना, राज्य की सदस्यता के बिना व्यक्ति के लिए नैतिक जीवन असंभव है, संभव ही नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे बी वाला ऑप्शन आपका इसमें सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, state of versus man, state versus man किसकी कृति है? स्टेट वर्सेस मैन, तो ये तो स्पेंसर की बुक थी, आप लोग ध्यान दिए होंगे, इस पे, स्पेंसर की ये बुक है स्टेट वर्सेस मैन। अगला क्वेश्चन है, किसने कहा राज्य सर्वोच्च संस्था है, राज्य की इच्छा सामान्यतः संप्रभु इच्छा है? ये किसने कहा है? तो ये गिरके ने कहा है, ठीक है। गिरके ने कहा है कि राज्य सर्वोच्च संस्था है और राज्य की इच्छा सामान्यतः संप्रभु इच्छा है। ये गिरके महोदय का कथन है। बी वाला ऑप्शन आपका इसमें सही हो जाएगा।
अगला है संपत्ति चोरी है किसने कहा? संपत्ति चोरी है ये प्रूधो ने कहा था, ठीक है, संपत्ति चोरी है प्रूधो के द्वारा ये कहा गया था। अगला है क्वेश्चन, प्रत्येक व्यक्ति एक गिना जाए, कोई भी एक से अधिक न गिना जाए, किसने कहा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। प्रत्येक व्यक्ति एक गिना जाए, कोई भी एक से अधिक न गिना जाए, कोई प्रत्येक व्यक्ति जो है एक गिना जाए और कोई भी व्यक्ति एक से अधिक न गिना जाए, ये किसने कहा था? तो याद कीजिए बेंथम को अधिकतम सुख वाला, ठीक है, अधिकतम व्यक्तियों का अधिकतम सुख, यहाँ पे बी वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, उसी से संबंधित ये था, ठीक है, बी वाला ऑप्शन आपका इसमें सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, योग्यतम की अतिजीवितता के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? योग्यतम की अतिजीवितता के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया है? तो ये किया है स्पेंसर ने, ठीक है। योग्यतम की अतिजीवितता का सिद्धांत किसने दिया था? स्पेंसर महोदय ने दिया था। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन आपका इसमें सही हो जाएगा। अच्छा क्वेश्चन है ये तैंतीस नंबर, हॉब्स किस देश का रहने वाला था? तो हॉब्स इंग्लैंड का रहने वाला था, ठीक है, हॉब्स जो है इंग्लैंड का रहने वाला था। ये एलटी में पूछ चुका, पूछा जा चुका है एक बार ये क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। मनुष्य का मूल स्वभाव, यहाँ पे खाली जगह है, और युद्धप्रिय होता है। मनुष्य का मूल स्वभाव स्वार्थी और युद्धप्रिय होता है, यहाँ पे स्वार्थी आपका भरा जाएगा, ठीक है। मनुष्य का मूल स्वभाव स्वार्थी और युद्धप्रिय होता है, ये किसने कहा था? ये कोटेशन आप लोग कमेंट कीजिएगा, ठीक है, ये कोटेशन पॉपुलर है, आप लोग कमेंट कीजिएगा ये किसने कहा था कि मनुष्य का मूल स्वभाव स्वार्थी और युद्धप्रिय होता है, ये किसने कहा था? आप लोग कमेंट जरूर कीजिएगा। चौंतीस नंबर में ए वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, स्वार्थी यहाँ पे भरा जाएगा। अगला क्वेश्चन है, हॉब्स ने किस प्रकार की शासन पद्धति को श्रेष्ठ माना है? हॉब्स ने किस प्रकार की शासन पद्धति को जो है श्रेष्ठ माना है? तो ये राजतंत्र को, ठीक है, राजतंत्र को जो है श्रेष्ठ माना है किसने? हॉब्स ने। हॉब्स कहाँ का रहने वाला था? इंग्लैंड का, इसको भी याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, ग्रामर ऑफ पॉलिटिक्स नामक पुस्तक के लेखक कौन थे? Grammar of politics popular question, popular ये पुस्तक है, ग्रामर ऑफ पॉलिटिक्स लास्की, ठीक है, बी वाला ऑप्शन आपका इसमें सही हो जाएगा।
अगला है अकादमी जिसे यूरोप का प्रथम विश्वविद्यालय होने का गौरव प्राप्त है, किसने स्थापित की थी अकादमी को? तो ये आप लोग जानते होंगे प्लेटो ने सर्वप्रथम जो है अकादमी नामक एक संस्था खोला गया, खोला था, ठीक है, जो वही आगे चल करके जो है यूरोप का प्रथम विश्वविद्यालय कहा गया। उसको यूरोप का प्रथम विश्वविद्यालय होने का गौरव भी प्राप्त हुआ इस प्लेटो के अकादमी को, ठीक है। तो यहाँ पे बी वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अब तक के दार्शनिकों ने केवल विश्व की व्याख्या की है जबकि आवश्यकता है उसे बदलने की, ये किसने कहा था? ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लग रहा है, ठीक है। अब तक के दार्शनिक दार्शनिकों ने केवल विश्व की व्याख्या की है जबकि आवश्यकता है उसे बदलने की, ये किसने कहा है? तो ये मार्क्स ने कहा है। ए वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। मार्क्स ने कहा था कि अब तक के दार्शनिकों ने केवल विश्व की व्याख्या की है जबकि अब उसको बदलने की आवश्यकता पड़ती है। ए वाला ऑप्शन आपका इसमें सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, परिवार तथा संपत्ति विषयक साम्यवाद का प्रतिपादन किसने किया? परिवार तथा संपत्ति विषयक साम्यवाद का प्रतिपादन किसने किया था? तो आप लोग जानते होंगे प्लेटो के द्वारा किया गया था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सरल भी क्वेश्चन है। तो सभी प्रकार के क्वेश्चन मिलेंगे, कुछ कठिन होंगे, कुछ बहुत इजी होंगे, तो सभी प्रश्नों को आप लोगों को देखना चाहिए, ठीक है। और वीडियो को एक बार शेयर और लाइक तो ज़रूर कर देना चाहिए, ठीक है, क्योंकि आपके लिए बहुत मेहनत करना पड़ता है। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से प्लेटो का कौन सा ग्रंथ मोनोलाग शैली में लिखा गया है? प्लेटो का कौन सा ग्रंथ मोनोलाग शैली में लिखा गया है? रिपब्लिक है कि लॉज है कि स्टेटसमैन है कि कोई नहीं है? तो इसमें तो कोई नहीं होगा, ठीक है, डी वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। लेकिन कौन होगा, कौन सा बुक है, बुक है उसका जो मोनोलाग की शैली में लिखा गया है? आप लोग कमेंट कीजिएगा, ठीक है। अगले वीडियो में हम इसको, इस बुक का नाम बताएंगे, हमको याद नहीं पड़ रहा है इसमें, लेकिन आप लोगों को अगर पता हो तो ज़रूर कमेंट कीजिएगा। प्लेटो का कौन सा ग्रंथ जो है मोनोलाग शैली में लिखा गया है, उस पुस्तक का नाम आप लोग ज़रूर कमेंट कीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे ये तीनों नहीं है, लाज नहीं है, रिपब्लिक नहीं है, स्टेटसमैन भी नहीं है, तो यहाँ पे डी वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। लेकिन कौन होगा इसको आपको बताना है। अगला क्वेश्चन है, सद्गुण ज्ञान किसने कहा है? सद्गुण ज्ञान किसने कहा? तो सद्गुण ज्ञान सुकरात ने बताया था। बी वाला ऑप्शन आपका इसमें सही हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, ब्रिटिश आदर्शवाद का प्रवर्तक किसे कहा जाता है? ब्रिटिश आदर्शवाद का प्रवर्तक किसे कहा जाता है? तो ग्रीन को कहा जाता है। ठीक है, ए वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। ग्रीन को जो है ब्रिटिश आदर्शवाद का प्रवर्तक माना जाता है। अगला क्वेश्चन है, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस के पूर्व भारत राज्य नहीं था क्योंकि यह पराधीन था, संप्रभु नहीं था, दोनों स्थितियां थीं, इनमें से कोई नहीं, कौन सा सही होगा? तो यह संप्रभु नहीं था, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस के पूर्व भारत राज्य नहीं था क्योंकि यह संप्रभु नहीं था, बी वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। यह पराधीन था, ये नहीं होगा, बी वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन संप्रभुता के बहुलवादी सिद्धांत का प्रमुख प्रवक्ता था? निम्नलिखित में से कौन संप्रभुता के बहुलवादी सिद्धांत का प्रमुख प्रवक्ता था? बेंथम, बोदा, ऑस्टिन, लास्की। तो ये लास्की था। ठीक है, लास्की जो है संप्रभुता के बहुलवादी सिद्धांत का प्रवक्ता माना जाता है। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला है, प्रिंस किसकी कृति है? तो आप लोग जानते होंगे मैकियावेली जी को प्रिंस उन्होंने लिखा था, ये भी पॉपुलर पुस्तक है, पूछा जाता है हमेशा। अगला है, वेल्थ ऑफ नेशंस किसकी रचना है? Wealth of Nations Smith, Spencer, Locke, Rousseau किसकी है? तो वेल्थ ऑफ नेशंस ये था एडम स्मिथ का, यहाँ पे ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा विचारक प्राकृतिक अधिकारों के सिद्धांत को स्वीकार नहीं करता है? प्राकृतिक अधिकारों के सिद्धांत को स्वीकार नहीं करता है कौन था? तो मार्क्स था। ठीक है, मार्क्स जो है प्राकृतिक अधिकारों के सिद्धांत को स्वीकार नहीं करता है। रूसो ने जो है प्राकृतिक अधिकारों के सिद्धांत को तीन भागों में बांटा था, आप लोग जानते होंगे। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, शासक वर्ग को कंचन और कामिनी से दूर रहना चाहिए, किसका मत है? शासक वर्ग को कंचन और कामिनी से दूर रहना चाहिए, ये किसका मत था? तो ये तो प्लेटो साहब ने कहा था। ठीक है, यहाँ पे ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, लोकतंत्र जनता द्वारा जनता के लिए और जनता का सरकार है, किसने कहा था? अब्राहम लिंकन ने कहा था। डी वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। पचासवां नंबर क्वेश्चन है, विश्व में प्रथम समाजवादी राज्य की स्थापना किसने की थी? विश्व में प्रथम समाजवादी राज्य की स्थापना किसने की थी? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। तो ये माओ के द्वारा किया गया था। ठीक है, विश्व में प्रथम समाजवादी राज्य की स्थापना माओ के द्वारा किया गया था। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन संप्रभुता के अद्वैतवादी सिद्धांत का प्रमुख प्रवक्ता था? संप्रभुता के अद्वैतवादी सिद्धांत का प्रमुख प्रवक्ता किसको माना जाता है? जीन बोदा को माना जाता है। ठीक है, जीन बोदा को जो है संप्रभुता के अद्वैतवादी सिद्धांत का प्रवक्ता माना जाता है। सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा।
यहाँ पे थोड़ा सा करेक्शन कीजिएगा 51 में। संप्रभुता के अद्वैत पूछा है, अद्वैतवादी सिद्धांत का प्रमुख प्रवक्ता, तो ये जॉन ऑस्टिन हो जाएगा। संप्रभुता है ना, संप्रभुता पूछ रहा है। संप्रभुता के अद्वैतवादी सिद्धांत का जो प्रवक्ता था वो जॉन ऑस्टिन को माना जाता था। डी वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अल्पसंख्यकों के प्रतिनिधित्व को निम्न में से कौन सी प्रणाली है? अल्पसंख्यकों के प्रतिनिधित्व की निम्न में से कौन सी प्रणाली है? हेयर प्रणाली को अल्पसंख्यकों के प्रतिनिधित्व की प्रणाली भी कहा जाता है। सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, वीडियो कैसा लगा आप लोग कमेंट जरूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा और शेयर भी कर दीजिएगा। ठीक है, हम फिर ऐसे ही वीडियो लाते रहेंगे, आप लोगों हमको मोटिवेशन करेंगे, मोटिवेट करेंगे कमेंट के माध्यम से, लाइक के माध्यम से, शेयर के माध्यम से। अगला क्वेश्चन है, संविधान की अवधारणा सर्वप्रथम कहाँ उत्पन्न हुई? संविधान की अवधारणा सर्वप्रथम कहाँ उत्पन्न हुई थी? तो ये अमेरिका में, ठीक है, सर्वप्रथम संविधान की अवधारणा जो है अमेरिका में उत्पन्न हुई थी। अगला क्वेश्चन है, सरकार, सरकार का सबसे प्राचीन प्रकार क्या था? सरकार का सबसे प्राचीन प्रकार क्या था? तो सरकार का सबसे प्राचीन जो प्रकार था वो राजतंत्र था। ठीक है, तब उसके बाद जो है धीरे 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 प्रजातंत्र और तंत्र में बदलता गया। तो यहाँ पे बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, संसदीय प्रणाली में वास्तविक शक्ति निहित होती है। संसदीय प्रणाली में वास्तविक शक्ति किसमें निहित होती है? तो ये मंत्रिमंडल में निहित होती है। यहाँ पे आपका सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अध्यक्षात्मक शासन प्रणाली में वास्तविक सत्ता निहित होती है। तो अध्यक्षात्मक शासन प्रणाली में वास्तविक सत्ता किसमें निहित होती है? तो ये राष्ट्रपति में होती है। और वास्तविक शक्ति संसदीय प्रणाली में मंत्रिमंडल में होता है। तो दोनों पॉइंट को याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, संघीय व्यवस्था के निर्माण के लिए आवश्यक शर्तों में से कौन सी शर्तें नीचे गलत अंकित की गई हैं? संघीय व्यवस्था के निर्माण के लिए जो आवश्यक शर्त बताए गए हैं उन शर्तों में से इनमें से कौन सा एक है जो गलत है, ये आपको बताना है। तो एकता और स्वायत्तता की इच्छा, ये तो संघीय व्यवस्था के निर्माण की आवश्यक शर्त है, तो ये तो सही है। भाषा और संस्कृति का समुदाय, ये भी है, ये भी सही है। ठीक है, आर्थिक साधनों की असमानता, तो असमानता की कहीं तो बात ही नहीं की गई है। ठीक है, तो यहाँ पे सी वाला आपका सही हो जाएगा, ये आपका गलत अंकित किया गया है। राजनीतिक प्रेरणा से युक्त नागरिकता, ये भी आपका सही हो जाएगा। ठीक है, तो संघीय व्यवस्था निर्माण के लिए जो जो आवश्यक शर्त बताए गए हैं उनमें ये तीनों हैं, ये वाला सी वाला आपका इसमें सही नहीं है।
अगला क्वेश्चन है, स्थानीय शासन की शक्तियाँ किसके द्वारा प्रदत्त होती हैं? स्थानीय शासन की शक्तियाँ किसके द्वारा प्रदत्त होती हैं? तो ये कानून के द्वारा प्रदत्त होती हैं। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन आपका इसमें सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, वास्तविक कार्यपालिका तथा नाममात्र की कार्यपालिका के बीच भेद किस प्रकार की शासन व्यवस्था में पाया जाता है? ठीक है, वास्तविक कार्यपालिका तथा नाममात्र की कार्यपालिका के बीच भेद जो होता है वो किस प्रकार की शासन व्यवस्था में पाया जाता है? तो ये संसदात्मक प्रणाली में, ठीक है, संसदात्मक प्रणाली में जैसे प्रधानमंत्री हो गया और नाम मात्र में आपका राष्ट्रपति हो गया, ठीक है, तो यहाँ पे संसदात्मक व्यवस्था जहाँ पे रहेगा वहीं पे ये विचार फॉलो किया जाता है, तो वहाँ पे इन प्रकार के भेद को देखा जा सकता है संस्थात्मक शासन प्रणाली व्यवस्था में। अगला क्वेश्चन है, वीडियो कैसा लगा आप लोग कमेंट कीजिएगा, लाइक कीजिएगा। ये लास्ट क्वेश्चन है आज के इस वीडियो का। यह किसने कहा था कि यदि संप्रभुता निर्बाध नहीं है तो कोई राज्य अस्तित्व में नहीं रहेगा? यदि संप्रभुता निर्बाध नहीं है तो कोई राज्य अस्तित्व में नहीं रहेगा, ये किसने कहा है? तो ये ऑस्टिन के द्वारा कहा गया है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन आपका इसमें सही हो जाएगा।